तो हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बड़ी अपडेट है। MCC all India quota counselling का काउंसलिंग शेड्यूल जो है वो भी रिलीज हो गया। अभी थोड़ी देर पहले नोटिफिकेशन आई थी जिसको वीडियो के थ्रू हमने आपको बताया था कि एमसीसी की काउंसलिंग जो है वो 14 अगस्त के अराउंड स्टार्ट होगी। और यहाँ पे आप देखोगे कि अभी अभी इन्होंने काउंसलिंग शेड्यूल भी रिलीज कर दिया है। अगर हम काउंसलिंग शेड्यूल को देखें तो आप देखोगे verification of tentative seat matrix by the participating institutes and NMC 14 August to 16 August, ठीक है। तो जो भी पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट्स हैं वो अपनी सीट्स जो हैं उनके पास कितनी सीट्स हैं उसका डेटा 15% सीट्स का वो एमसीसी को भेजते हैं। तो उसका verification एमसीसी अपने लेवल पे करेगा 14 to 16 August. Registration round 1 counselling का 14 से लेके 21 अगस्त तक, तो एक लंबा टाइम है, 7 डेज का टाइम आप देखो। और इसी टाइम में आपको चॉइस फिलिंग भी करना है 16 अगस्त से लेकर 20 अगस्त तक, ठीक है। अच्छा, आपकी प्रोसेसिंग होगी 21 और 22 अगस्त, मतलब ये 2 दिन की प्रोसेसिंग होगी और रिजल्ट आ जाएगा फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग का 23 अगस्त को। reporting या ज्वाइनिंग आपको 24 से 29 तक की डेट है, ठीक है, मतलब 24, 25, 26, 27, 28 एंड 29, ठीक है। पूरा का पूरा आपको 6 दिन का समय मिल रहा है, ठीक। 24, 25, 26, 27, 28, 29, 6 दिन का प्रॉपर टाइम आपको reporting या ज्वाइनिंग के लिए। Verification of joint candidate data by institutes and sharing of data by MCC, तो ये आपका 30 से 31 अगस्त तक होगा। राउंड 2 की बात कर ले तो राउंड 2 आपका 4 सितंबर से स्टार्ट होगा, ठीक है। मतलब रजिस्ट्रेशन आपका 5 सितंबर से लेकर 10 सितंबर तक, चॉइस फिलिंग फिर से 6 से लेकर 10 तक, प्रोसेसिंग 11 से 12 सितंबर और रिजल्ट आ जाएगा 13 सितंबर। reporting 14 से लेकर 20 तक, फिर से 6-7 दिन का टाइम है। और उसके बाद हम बात कर ले राउंड 3 की, तो राउंड 3 आपका होगा 25 सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर तक, ठीक है। पर्याप्त टाइम है, बहुत टाइम है, 25 से 26 से लेकर 2 अक्टूबर तक। इसकी भी choice locking आपकी 27 से लेकर 2 तक, प्रोसेसिंग 3 अक्टूबर से लेकर 4 अक्टूबर तक, रिजल्ट आएगा 5 अक्टूबर को, reporting आपकी हो जाएगी 6 से 12 अक्टूबर तक। इसके बाद सबसे लास्ट में बात कर ले स्ट्रे राउंड की, ठीक है, स्ट्रे वैकेंसी राउंड की, तो 16 अक्टूबर से लेकर 20 अक्टूबर तक। तो अब जल्दी अगर काउंसलिंग शेड्यूल आ गया, इसका मतलब काउंसलिंग ब्रोशर भी आ जाएगा एमसीसी का, बहुत जल्द काउंसलिंग ब्रोशर भी आ जाएगा एमसीसी का, और इसका रिजल्ट आ जाएगा 23 अक्टूबर को, और reporting आपकी 24 से लेकर 30 अक्टूबर तक होगी। अगर जरूरत पड़ती है, ठीक है, अगर जरूरत पड़ती है इसके बाद तो भी आपका क्या होगा, स्पेशल स्ट्रे राउंड होगा, मतलब स्ट्रे वैकेंसी राउंड के बाद एक और राउंड होगा आपका स्पेशल स्ट्रे वैकेंसी राउंड, ठीक है।